Hello friends and welcome back to my channel. I hope आप सब लोग ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ बॉम्बे स्टाइल पाव भाजी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पाव भाजी बनाने के लिए सबसे पहले हम भाजी बनाएंगे, जिसके लिए हमें चाहिए कुछ सब्जियां। जैसे मैंने लिए हैं आलू दो medium साइज़, गोभी छः सात फूल, गाजर और मटर। मटर मैंने फ्रोज़न लिए हैं, आप चाहे तो फ्रेश मटर ले सकते हैं और चुकंदर भी ले सकते हैं फॉर टेस्ट और कलर के लिए। अब इसमें सबसे पहले हम कुकर में अपनी सारी सब्जियां ऐड कर देंगे। एक बार सब सब्जियां हम इसमें ऐड कर देंगे। तो मैंने इसमें एक गिलास पानी का लिया है। पानी ऐड करने के बाद हम इसको दो विसल लगाने के लिए गैस पे रखेंगे। दो विसल हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारी जो सब्जियां हैं वो अच्छे से कुक हो जाएं और जितना हमें चाहिए वो उतने अच्छी तरह से वो गल जाएं, ताकि हम आगे भाजी बनाने में इसका यूज़ कर सकें। अब मैंने इसको कुकर को गैस पे रख दिया है। जैसे ही इसमें दो सीटी आ जाएगी वैसे हम इसको गैस से उतार देंगे। वेट करना है दो सीटी आने का। एक आ गई है, ये देखिए दूसरी सीटी भी इसमें आ गई। तो अब हम इसको गैस से हटा देंगे और अपनी भाजी बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच Cooking Oil लिया है। आप कोई भी ऑयल इसमें ले सकते हैं, बस वो फ्लेवर्ड ना हो। अब जैसे ही हमारा ऑयल थोड़ा हीट हो जाएगा उसमें हम अपने मसाले ऐड करना शुरू करेंगे। तो अब इसको एक मिनट हो गया है गैस को। तो अब इसमें मैं जीरा एक चम्मच ऐड कर रही हूँ। जैसे ही जीरा थोड़ा सा भुन जाएगा हम इसमें वेट करेंगे, जीरा थोड़ा सा कुक हो जाए, थोड़ा सा इसका फ्लेवर इसमें आ जाए, तो उसके बाद हम इसमें अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। इसमें मैं सबसे पहले ऐड कर रही हूँ दो चम्मच Pav Bhaji Masala. इसको भी हम थोड़ा सा कुक करेंगे और अपनी फ्लेम को लो कर देंगे। इसको हमें ओवर कुक नहीं करना। अब मैंने लिया है एक medium साइज़ का प्याज, जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। प्याज को हम तब तक कुक करेंगे जब तक इसका कच्चापन ना निकल जाए। हल्का सा सिर्फ इसको एक मिनट तक सौटे करना है, ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब इसमें मैंने ली है एक शिमला मिर्च, medium साइज़ की शिमला मिर्च है, इसको भी मैंने फाइनली चॉप कर लिया है। इसका हम रॉ टेस्ट निकालेंगे सिर्फ, तो इसके लिए हम इसे एक मिनट तक कुक करेंगे। जैसे ही ये हल्का कुक हो जाएगा हम इसमें अपने बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। जैसे कि मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है इसमें, इसके बाद मैं इसमें एक छोटा चम्मच और Pav Bhaji मसाला ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं। एक चम्मच हल्दी और मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग। मिर्च मैंने ली है एक चम्मच। इसको भी थोड़ा सा सौटे करेंगे, बस हल्का सा सौटा सौटे करना है इसको हमें। कसूरी मेथी ऐड की है मैंने, ये भी एक चम्मच है। इसको हाथ से हल्का सा रगड़ के इसमें डाल दीजिए क्रश करके। इससे टेस्ट और फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छा आ जाता है। हरा धनिया दो बड़े चम्मच। अच्छा सा एक स्टर करिए और इसको अच्छे से प्रॉपर कुक कर लीजिए। अब इसमें मैंने ऐड किया है Ginger Garlic Paste. ये एक छोटा चम्मच Ginger Garlic Paste लिया है मैंने। अब इसमें मैंने ऐड कर दिए हैं दो medium साइज़ के टमाटर। अब हमें इसको टमाटर को करीबन पाँच मिनट तक हम इसको कुक करेंगे ताकि ये अच्छे से इसकी प्रॉपर ग्रेवी बन जाए। धीरे धीरे इसको मैश करते रहिए और देखिए अच्छे से हमारे टमाटर इसमें अच्छे से मैश हो गए हैं, प्रॉपर कुक हो गए हैं। एक अच्छी कंसिस्टेंसी की ग्रेवी हमें मिल गई है। हल्के हल्के हाथ से इसको चला के हमें इन सभी चीज़ों को अच्छे से प्रॉपरली इसको मिक्स करते हुए कुक करना है। अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए ऐड कर रही हूँ आधा नींबू, नींबू का रस लिया है मैंने। बस इसमें इतना ही नींबू का रस ऐड करेंगे अभी हम, क्योंकि जब बाद में हम इसको सर्व करेंगे उसमें भी हम नींबू ऐड करेंगे, तो इसमें ज़्यादा नींबू अभी इस, इस स्टेज पे हमें ऐड नहीं करना है। इससे एक अच्छा सा अरोमा और फ्लेवर इसमें आ जाता है। अब नेक्स्ट स्टेप है इसमें हम जो हमने वेजिटेबल्स कुक करी थी सबसे स्टार्टिंग में, हम इसमें वो वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो देखिए अच्छे से हमें जितना इसको कुक करना था वो अच्छे से वेजिटेबल्स सारी प्रॉपरली कुक हो गई हैं। तो अब हम अपनी बनाई हुई भाजी में ये सारी वेजिटेबल्स भी ऐड कर देंगे। अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमें इन सारी सब्जियों को अच्छे से मैश करना है ताकि हमें एक प्रॉपर भाजी की कंसिस्टेंसी मिल जाए। तो हम इसको धीरे-धीरे आराम से सारी सब्जियों को एक साथ मिलाते हुए मैश करेंगे। इसमें करीबन हमें पाँच से दस मिनट लगेंगे। अच्छे से सब कुछ मैश करते हुए हमें प्रॉपरली इसको मिक्स करना है। देखिए धीरे-धीरे हमारी सारी सब्जियां अच्छे से मैश हो गई हैं।
इस स्टेज पे ये कंसिस्टेंसी थोड़ी मुझे ज़्यादा लगी तो मैंने इसमें एक ग्लास पानी का ऐड करा है और अब हम इसको और इसी तरह एक से दो मिनट कुक करेंगे और हमारी भाजी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। बस इसको हम थोड़ा सा और कुक करेंगे। जितनी आपको कंसिस्टेंसी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो गई है तो मैं इसको एक सर्विंग बोल में निकाल के इसको सर्व करूँगी। अब इसको गार्निश करने के लिए मैंने इसमें फ्रेश कोरिएंडर लिया है, हरा धनिया, और इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। और इसमें मैंने एक क्यूब Butter का डाल दिया है। भाजी गर्म है तो आराम से धीरे धीरे Butter उसमें मेल्ट हो जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है, हमें जो पाव हैं वो सेकने हैं। तो उसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक पैन लिया है जिसमें एक चम्मच मैंने Cooking Oil ऐड किया है। अब इसमें मैं कसूरी मेथी डाल रही हूँ। हमें इसमें फ्लेम को लो रखना है ताकि ये ओवर कुक ना हो जाए, जल ना जाए हमारी कसूरी मेथी। हल्के से अब इसमें हम पाव सेकेंगे। पाव हमें सिर्फ गोल्डन ब्राउन करने हैं, ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है इसको। तो बिल्कुल हल्के फ्लेम पे दोनों तरफ से हम इसको सेक लेंगे अच्छे से। ये देखिए हमारे पाव भी अच्छे से सिक गए हैं और इस पे जो कसूरी मेथी लगी है वो भी बहुत ही अच्छी लग रही है। तो ये देखिए फाइनली हमारी पाव भाजी बनके तैयार है। पाव भी सिक गए हैं, भाजी भी एकदम रेडी हो गई है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। Till then thank you.